मम्मी देखो। क्या?
टीवी पर फ्रिज का विज्ञापन।
हम यही फ्रिज लेंगे।
यही क्यों? विज्ञापन में इसकी कितनी खूबियां बताई गई हैं। बेटा, सभी विज्ञापनों में पूरी सच्चाई नहीं होती, देख परख कर ही लेना चाहिए।
फिर विज्ञापन क्यों दिखाते हैं? अपनी वस्तु के प्रचार के लिए। हाँ, यह सही है कि विज्ञापन द्वारा ही हमें नई वस्तुओं की जानकारी मिलती है। आज के युग में विज्ञापनों का बहुत महत्व है। किसी व्यक्ति, विचार, वस्तु या सेवा की विशेष जानकारी देने, उसका प्रचार करने और बिक्री आदि बढ़ाने के लिए की गई अपील को विज्ञापन कहते हैं। विज्ञापन जनसंचार का महत्वपूर्ण साधन है। आज बाजार हजारों किस्म के उत्पादों से भरे पड़े हैं। छोटी बड़ी कंपनियां एक ही प्रकार के उत्पादों का निर्माण करती हैं। अपने उत्पादों के बारे में उपभोक्ताओं को बताने, उन्हें लोकप्रिय बनाने, उनके गुणों से उपभोक्ताओं को परिचित कराने तथा उत्पादों की बिक्री बढ़ाने के लिए विज्ञापनों का प्रयोग किया जाता है। एक से एक लुभावने, आकर्षक और रंगीन विज्ञापन उपभोक्ताओं को प्रभावित करने के लिए बनाए जाते हैं। विज्ञापनों के लिए रेडियो, टेलीविजन, समाचार पत्र, पत्रिकाएं, film, internet, hoarding, poster, banner आदि माध्यमों का सहारा लिया जाता है। विज्ञापनों के प्रकार। विज्ञापन निजी और सरकारी दोनों तरह के हो सकते हैं। निजी विज्ञापन भी दो तरह के होते हैं, वर्गीकृत और प्रदर्शित। प्रदर्शित विज्ञापन रंगीन, चित्रात्मक, कलात्मक व आकर्षक होते हैं। विज्ञापन लेखन में ध्यान रखने योग्य मुख्य बातें। विज्ञापन बनाते समय निम्नलिखित मुख्य बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। विज्ञापन का एक शीर्षक होना चाहिए। विज्ञापन के चित्र रंगीन व आकर्षक होने चाहिए। भाषा सजावटी व श्रृंगारिक हो, जिससे अधिक से अधिक लोग प्रभावित हो सकें। भाषा काव्यात्मक हो तो लोग अधिक आकर्षित होंगे। विज्ञापन में ट्रेडमार्क या संस्थान का पहचान चिन्ह या ब्रांड का नाम होना जरूरी है। विज्ञापन में वर्तनी अशुद्धियां नहीं होनी चाहिए। आइए विज्ञापनों के कुछ नमूने देखें। रोशन ब्रांड के शरबत का एक सुंदर विज्ञापन तैयार कीजिए। चित्रा पेंसिलों की बिक्री बढ़ाने के लिए सचित्र विज्ञापन तैयार कीजिए।